Alpha Centauri जो तीन तारों से बना हुआ एक star system है, हमारे सौरमंडल का सबसे नज़दीक, सबसे पास वाला star system है। यह star system हमारे 4.37 लाइट ईयर्स की दूरी पर है, यानी कि 40 लाख करोड़ किलोमीटर के बराबर है। Alpha Centauri star system के तीन तारों का नाम है। पहला है Alpha Centauri ए, दूसरा है Alpha Centauri बी और तीसरा है proxima centauri. चलिए अब हम इसके बारे में चर्चा करते हैं। फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, आपकी फ्रेंड्स, आपका वेलकम है मेरे इस चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब किए बिना प्लीज़ मत जाइए, क्योंकि यहाँ पे मैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ कुछ गवर्नमेंट के कंटेंट, गवर्नमेंट एग्जाम के कंटेंट भी मैं लेकर आती हूँ। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि आखिर Alpha Centauri क्या होता है। चलिए अब हम बात करते हैं कि हिंदी में Alpha Centauri को क्या कहते हैं। इसे कहते हैं मित्र तारा, और इसके तारों को मित्र ए, मित्र बी और मित्र सी कहा जाता है। इन तीन तारों में से alpha Centauri A, alpha Centauri B दोनों एक बाइनरी star system बनाते हैं और इस बाइनरी star system का नाम Alpha Centauri ए बी है, जिसे हम रिज, रिगल कैटरस के नाम से भी जाना जाता है। बाइनरी star system उस star system को कहते हैं जिसमें दो तारे यानी टिमटिमाने वाले तारे अपने सामान्य संतुलन केंद्र यानी कि कॉमन बैलेंस सेंटर के आसपास ही घूमते रहते हैं, कहीं दूर नहीं जाते, आसपास ही घूमते रहते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं Alpha Centauri ए के बारे में। देखिए जो star system है इसका सबसे बड़ा जो स्टार है वो कौन है? Alpha Centauri ए, सबसे बड़ा तारा है ये। इसका द्रव्यमान यानी कि जो मास है वो हमारे सूर्य के यानी कि सन के आ, मास के केवल टेन परसेंट ज़्यादा है। इसका जो डायामीटर है उसके मामले में अगर हम बात करें तो सूर्य के डेढ़ गुना ज़्यादा है। Alpha Centauri ए की जो चमक है थोड़ी ज़्यादा है, हमारे सूर्य के चमक से डेढ़ गुना ज़्यादा है। Alpha Centauri ए अपनी दूरी के इर्द गिर्द 22 दिन के में ही चमक चक्कर पूरा कर लेता है, जबकि हमारे सूर्य को यह करने में टोटल 25 डेज़ लग जाते हैं। एक बात और ध्यान रखने की है कि अगर आप इसको डायरेक्टली कीन आई से देख लेंगे, मतलब नंगी आंखों और छोटी दूरबीन से देखने पर Alpha Centauri ए और बी जो तारा है एक प्रतीक होते हैं, मतलब एक जैसे दिखते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं Alpha Centauri बी के बारे में। Alpha Centauri इस तारा प्रणाली का सबसे दूसरा बड़ा तारा है। जैसे पहला तो ए है, दूसरा बी है, जो हमारे सूर्य से थोड़ा सा छोटा है।
इसका अगर हम मास की बात करें, यानी कि द्रव्यमान में, यह हमारे सूर्य का पॉइंट नाइन वन गुना और इसका जो डायमीटर है पॉइंट एट सेवन गुना और चमक में लगभग आधा है, यानी कि ये टोटल थोड़ा आधा ही है। ये तारा 41 डेज़ में अपनी दूरी को पूरा एक चक्कर लगा लेता है। चलिए अब हम बात करते हैं proxima centauri के बारे में। proxima centauri जिसे alpha centauri सी के नाम से भी जाना जाता है, हमारे सूर्य का सबसे नज़दीक तारा है, जो कि केवल हमसे 4.25 प्रकाश वर्ष की दूरी पे है, यानी कि 4.25 लाइट ईयर की दूरी पे है। बाकी दोनों तारे 4.37 प्रकाश वर्ष की दूर पे हैं, लेकिन proxima centauri इन्हीं तारों, तीन तारों के नंबर सिस्टम का एक हिस्सा है। proxima centauri की अगर हम बात करें ना, तो ये बहुत ही छोटा है, छोटा सा है और रेड कलर का है, एक लाल बौना है जिसे केवल दूरबीन से ही देखा जा सकता है। इसकी खोज साल 1915 में हुई थी। alpha centauri तारा समूह में सबसे छोटा तारा है, जो कि हमारे सूर्य के व्यास का केवल और केवल पॉइंट वन फोर गुना है। हमारे सूर्य का डायमीटर लगभग thirteen lakh ninety one thousand kilometre का है, जबकि proxima centauri का जो डायमीटर है वो केवल और केवल टू लैक्स किलोमीटर है। द्रव्यमान की बात करें, यानी मास में भी यह हमारे सूर्य का लगभग सेवेंथ हिस्सा है। हमारे सूर्य से काफ़ी छोटा होने के बावजूद भी proxima centauri का जो डेंसिटी है वो 40 गुना ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं कि इन्हें कब कब देखा गया। 24 अगस्त 2016 को proxima centauri का चक्कर लगाते हुए एक नए ग्रह की खोज की गई थी और वैज्ञानिकों ने इस पर जीवन संभावनाएं तलाशने की एक जिक्र किया कि इस पे जीवन हो सकता है, क्योंकि यह ग्रह लगभग पृथ्वी के आकार के जैसा ही है और अपने तारों से उसी सही दूरी पर, जिस दूरी पर जल द्रव यानी कि जो पानी है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, ऐसे में ऐसे में वैज्ञानिकों का मानना यह था कि यहाँ पे जीवन हो सकता है, क्योंकि जब जल लिक्विड फॉर्म में मिल जाए कहीं तो यानी कि वहाँ पे जीवन हो सकता है। इस ग्रह को प्रॉक्सिमा बी का नाम दे दिया गया। अप्रैल 2019 में प्रॉक्सिमा तारों का चक्कर लगाते हुए एक और ग्रह की खोज की गई, जिसे प्रॉक्सिमा सी का नाम दिया गया। यह ग्रह पृथ्वी से लगभग सात गुना भारी पाया गया, लेकिन इस ग्रह पर जीवन बिल्कुल भी संभव नहीं था, क्योंकि इसमें जो पानी है वो लिक्विड फॉर्म में नहीं था और ये ग्रह इतना ठंडा था कि यहाँ पे जीवन हो ही नहीं सकता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपने समझा alpha centauri क्या है और यह कब इसकी खोज हुई और इसका क्या-क्या नाम दिया गया, कितने तारे हैं एक alpha centauri के। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ Like Share Subscribe ज़रूर कर दीजिए। मेरे चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करिए। उसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी मेरे साथ जुड़े रहिए। तब तक फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में एक कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। तब तक till then take care, bye bye.